बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बल्ले को किनारा लगा और गेंड सीमा रेखा कि पास चाती हुई पूरी तरह चुके उस गेंड को पढ़ने में बल्ले बाज यहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां शांदार फील्डिंग बॉल को लपक लिया है अच्छी तरीके से खेला आसानी से दोरन मिल सकते हैं खराब रनिंग बिट्वीन द्विकेट्स वहां अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है बहुत ही भागेशाली रहे वहां मिस कर गए बहुत ही बढ़िया गेंद बाजी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शौट खिलने की लगता है अपनी एकागरता खो बैठे ओ ये तो बुरा हुआ बल्लेबास के साथ ये गेंद सीधी जाके लगी है ने बोलर अपनी पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बल्ले के एक तम बीच से शौट को मारा जबरदस्ट शौट ये शौट तो रीपले में देखकर और भी अच्छा लग रहा है स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद गेंद बाज अच्छी लए में दिख रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं हवर में खेल दिया है और ग्याप में भी चाजन बल्लेबास पूरे नियंतरन में थे वहां इन्हें अपने लाइन और लेंग्ध को यहां सुधार ना होगा वरना बल्लेबास तो इन्हें माफ करने के मूड में नहीं है बढ़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास बल्लेबास पूरी तरह से चूप गए बढ़िया बोलें चार रन बेहतुरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहां जब फॉल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्लेबासी देखने लाइक होती है अच्छी टाइमिंग बल्लेबास द्वारा क्या यही तीन रन ले पाएंगे शांदार फील्डिंग बॉल को लपक लिया है एनिंग्स की समापती सलामी बल्लेबासों को